दिवाली की कथा के वारेम बताया जाता है जो राजा बली को समझते हैं एक वार महाराजा युदिश्टर ने बगवान से केशन से बिनेपुर्वक बुचा कि हे भगवान आप मुझे कृपा करके ऐसा ब्रत या अनुष्टान बताएं जिसके करने से मैं अपने नश्ट राजी को पुर्णे प्राप्त कर सको क्योंकि राजी से पंचित हो जाने के कारण में अतन्त दुखी हुए सी किशन जी ने कहा कि हे राजन मेरा परंभक्त देतराजवली ने एक वार सो असमे करने का संक्र किया था 99 यग्य तो उनके निर्वदन रूप से पूर्ण कर लिये परंटु सोभा यग्य पूर्ण होते ही उसने अपने राजी से निर्वासन होने का भे सताने लगा देपताओं के साथ लेकर इंद्र शीर सागर निवासी भगवान विष्णु के पास पहुंचकर बेद मंत्रों से इस्तुति की और अपने कश्टों का समर्पन ब्रतान्त भगवान विष्णु से कह सुनाया भगवान ने इंद्र की इस्तुति सुनकर और देपताओं की इस्तुति सुनकर भगवान वंसे का तुम निर्वय होकर अपने लोग में जाओ, मैं तुमारे कश्ट को सीगरी दूर कर दूँगा इंद्र के चले जाने पर वगवान ने बामन का आफ़ता धारण कर बटू बेस में राजा बली के यग में प्रिस्तान किया राजा बली को बचन बंद कर वगवान ने तीन पग भूनी उनके धान में मांग लिए बली द्वरादान का संकल्प करते ही बगवान ने अपने ब्राड फूट से एक पग में सारी पतीगों नाप लिया तूसरे पग में अंत्रिक्ष को तीसरे चरण उनके सिर्फ रख लिया राजा बली की दान सिलता से प्रिसंद नोकर भवान ने उनकी बर मांगने को कहा तो राजा बली ने कहा कार्टिक प्रिश्न पक्ष की त्रियो दसी से अमावस्य तक अथार्ट दीपा बली तक इस धर्दी पर मेरा राज रहे इन तीनों दिनों तक सभी लोग दीव दान कर लक्ष्मी जी की पूजा करें और कड़ता के ग्रह में लक्ष्मी का बास लो राजा द्वारा याचित वर को देखकर भगवान ने बली को पाताल पुरी का राज देखकर पाताल लोग ले दिया उसी समय से देश के संफूर नागरिक इस पूनित दीपावली पर्व को मनाते चले आ रहे हैं अते सभी प्राणियों के लिए इस पर्व की सदवावना पूरवक मानना आवस्यक नहीं बलकि अनवारिये माना जाता है